मैं आपके लिए Ohe Parameter से जुड़े क्वेश्चन में लाया हुआ हूँ, जो आप लोग को टेक्नीशियन जेई के एग्जाम में तथा हेल्पर के एग्जाम में आप लोग को हेल्प होगा। तो मेरा पहला क्वेश्चन है short time minimum horizontal electrical clearance 220 mm, यानी कि शॉर्ट टाइम जहाँ पे मेरा हॉरिजॉन्टल क्लियरेंस रहेगा वहाँ पे 220 mm का क्लियरेंस हम रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरा long time minimum vertical clearance, और नेक्स्ट क्वेश्चन और एक है मेरा long time minimum horizontal electrical clearance. तो यहाँ पे लॉन्ग टाइम दोनों में है, तो दोनों में मेरा वर्टिकल है और हॉरिजॉन्टल है विथ लॉन्ग टाइम है, तो दोनों में मेरा जो है उसका क्लियरेंस हम रखेंगे 320 mm का रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन मेरा है stagger of contact wire at section insulator. तो जहाँ पे मेरा सेक्शन इंसुलेटर रहता है वहाँ पे हम स्टैगर जो है मिनिमम जीरो रखेंगे और मैक्सिमम जो है प्लस माइनस हंड्रेड एम एम रखेंगे, जहाँ पे मेरा सेक्शन इंसुलेटर रहता है। यदि हम इसको हम बढ़ाएंगे तो मेरा सेक्शन इंसुलेटर टिल्ट होने का डर रहता है और पेंटो पासिंग में उसमें प्रॉब्लम आ सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरा stagger of contact wire at PTFE neutral section at support. तो जहाँ पे मेरा पीटीएफई न्यूट्रल सेक्शन रहेगा उसका जो सपोर्ट है वहाँ पे हम स्टैगर जीरो रखेंगे, वह सबसे बेटर होगा और अच्छा मेरा रहेगा। अगला क्वेश्चन रहेगा earthing resistant of FOB, ROB, girder, bridge, platform shed and other overland structure. तो इस सब में अर्थ रेसिस्टेंट जो है टेन ओम का रखेंगे। तो यहाँ पे टेन ओम रखा गया है, तो ओम जो होता है मेरा रेसिस्टेंस का यूनिट होता है, इसीलिए यहाँ पे टेन के बाद ओम लिखा गया है। और अर्थ रेसिस्टेंस मेरा मैक्सिमम हम टेन ओम तक ही रखेंगे, उससे ज़्यादा नहीं रखेंगे। कहीं भी एफ ओ बी मेरा मिले, आर ओ बी मिले, गार्डर मिले, ब्रिज मिले, या फिर प्लेटफॉर्म मिले, या फिर अदर कोई स्ट्रक्चर मिले जो मेरा बना हुआ रहता है लाइन के किनारे। तो अगला फिर हम बोलेंगे cross section area and length of C jumper wire. तो सी जम्फर का जो होता है क्रॉस सेक्शन एरिया जो होता है मेरा पचास एम एम स्क्वायर का होता है और उसका लंबाई जो है एक मीटर सत्तर सेंटीमीटर का हम रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरा cross section and length of F jumper wire. तो एफ जम्फर का जो है इसका जो हम क्रॉस सेक्शन एरिया जो है तार का जो थिकनेस होता है वो पचास एम एम स्क्वायर का लगाएंगे और इसका मीटर जो है एक मीटर साठ सेंटीमीटर इसका लंबाई होना चाहिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरा cross section area and length of G jumper. G jumper जो है मेरा आपको अनइंसुलेटेड ओवरलैप में आपका यूज होता है। तो जी जम्फर का काम है मेरा कंटिन्यूटी देना, एक ओवरलैप जहाँ ख़त्म होता है दूसरा ओवरलैप जो मेरा चालू होता है अनइंसुलेटेड, जहाँ पे इंसुलेटर नहीं रहता, तो वहाँ पे हम जी जम्फर का उपयोग करते हैं। तो उसका थिकनेस जो है वायर का 105 एम एम स्क्वायर का होना चाहिए तथा जी जम्फर का लंबाई जो होता है वह 3 मीटर 50 सेंटीमीटर का रखना चाहिए हमको। और अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरा distance of G jumper of obligatory mast toward towards overlap side. तो यहाँ पे बोल रहा है जहाँ पे मेरा ऑब्लिगेटरी मास्ट रहता है और जी जम्फर जो हम प्रोवाइड करते हैं तो हम किस साइड में लगाएंगे, तो हम लोग को ओवरलैप साइड में लगाना चाहिए और उसका जो है सपोर्ट से मेरा उसका दूरी जो है 5 मीटर 60 सेंटीमीटर की दूरी में हम लोग को लगाना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरा fixed length of the dropper wire. Dropper wire जो होता है उसको हम लोग देखे होंगे वह टू पार्ट में होता है। पहला पार्ट जो होता है वह फिक्स्ड होता है और दूसरा पार्ट जो होता है वो वेरिएबल होता है। उसका लंबाई जो है स्पेन के अनुसार वह बड़ा और छोटा उसमें हम लगाते हैं। तो जो फिक्स्ड पार्ट का जो लंबाई होता है वह 105 एम एम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरा the distance of the first dropper from support. तो ड्रॉपर जो है सपोर्ट से हम कितना दूरी में लगाएंगे, जो मेरा फर्स्ट ड्रॉपर होता है in span dropper, in span dropper जो कहलाता है, तो वह हम सपोर्ट से फर्स्ट ड्रॉपर जो है जिसको हम लोग ए ड्रॉपर भी बोलते हैं, वह उसका जो लंबाई होता है वह बारह सौ अठारह एम एम होता है, यानी कि बारह सेंटीमीटर अठारह एम एम होता है। और इसको जो है हम सपोर्ट से कितना दूर में लगाएंगे, तो इसको जो है सपोर्ट से हम 2 मीटर 25 सेंटीमीटर की दूरी में हम लगाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन मेरा है swept zone clearance of section insulator at trailing side. Swept zone clearance जो होता है सेक्शन इंसुलेटर में होता है, तो इसका जो हम क्लियरेंस रखेंगे और सेक्शन इंसुलेटर का ट्रेलिंग साइड में वह 1 मीटर 72 सेंटीमीटर रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन मेरा है swept zone clearance of section insulator at facing side. Facing side में जो है इसका हम स्विफ्ट जोन क्लियरेंस 1 मीटर 60 सेंटीमीटर रखेंगे, तब जाके यह क्लियरेंस मेरा ठीक होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन मेरा है for the section insulator the distance between contact wire and runner on other side should not be less than. तो सेक्शन इंसुलेटर जो है जहाँ पे रहता है और contact wire and runner on other side should not less than 220 mm। यानी कि जहाँ पे मेरा मेन लाइन का तार गया हुआ है और मेरा रनर जहाँ पे है तो वहाँ पे दोनों को यदि हम नापेंगे तो वहाँ पे 220 सेंटीमीटर से कम नहीं होना चाहिए उसका डिस्टेंस। अगला क्वेश्चन है maximum tension length for regulated OHE, maximum tension length of the regulated. तो OHE मेरा दो टाइप में होता है, रेगुलेटेड OHE और अनरेगुलेटेड OHE। तो इसमें रेगुलेटेड OHE का जो तार का लंबाई मेरा जो है वह 1500 मीटर होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरा normal sag of regulated OHE। तो रे-, अभी हम बोले थे रेगुलेटेड OHE होता है और अनरेगुलेटेड OHE। तो रेगुलेटेड OHE में जो होता है प्री सेग मेरा जो होगा वह 100 mm का होना चाहिए मेन लाइन में। और अगला क्वेश्चन है maximum span length on tangent track for regulated OHE। तो maximum span length, span length हमको, हम लोग उसको बोलते हैं, दो खंबे की दूरी को हम लोग स्पेन लेंथ बोलते हैं। तो टेंजेंट ट्रैक में वो भी हम मेरा रेगुलेटेड OHE होना चाहिए। तो रेगुलेटेड OHE में मेरा 72 मीटर का स्पेन लेंथ होना चाहिए, उससे ज़्यादा हम नहीं रख सकते हैं, मैक्सिमम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरा maximum tension length for unregulated OHE। तो अनरेगुलेटेड OHE में मेरा टेंशन लेंथ जो है वह मैक्सिमम 200 मीटर का होना चाहिए। और अनरेगुलेटेड OHE का यूज मेरा यार्ड में और साइडिंग लाइन में इसका यूज होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन मेरा है Z Y value of winch type ATD at half tension length साढ़े सात सौ metre at thirty five degree Celsius में। तो यहाँ पे इसका जो है ना जेड वैल्यू 1250 होना चाहिए और वाई वैल्यू जो है 2500 होना चाहिए विंच टाइप में। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरा the difference in length of adjacent span on main line should not be more than 18 metre. तो यहाँ पे बोल रहा है कि जहाँ पे मेरा स्पेन है और मेन लाइन में है, तो यहाँ पे जब फर्स्ट टाइम जब मेरा सर्वे होता है उस टाइम यदि मतलब खंभा मेरा जहाँ पे आता है और उसके बीच में यदि मेरा कोई स्ट्रक्चर आता है और हमको डिस्टर्ब करता है तो उस जगह में हम, हम खंभा को आगे पीछे हम 18 मीटर तक कर सकते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन मेरा है minimum length of dropper in span.
एक सौ पचास एम एम। तो इसमें जो है मिनिमम बोल रहा है, तो इसका मतलब ये है कि कहीं कहीं पे हमको ब्रिज मिलता है या फिर आ, को आर ओ बी मिलता है आ, या फिर एफ ओ बी मिलता है, तो उस जगह में हम लोग क्या करेंगे, वो उसमें जो है मेरा हाइट जो है कॉन्टैक्ट का वह कम हो जाता है। तो उसमें हाइट जब कम हो जाता है तो मेरा श्योर है कि कॉन्टैक्ट वायर और कैटनी वायर को हमको हल्का नीचे करना पड़ता है। तो उस टाइम में मेरा इनकम्फ्रेंस जो है वह पंद्रह सेंटीमीटर से कम हम नहीं रख सकते हैं उसका, और उस ड्रॉपर का लंबाई जो है पंद्रह सेंटीमीटर से कम नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरा, in case of overlap type turn out the turn out span should should be less than चौवन मीटर। यदि ओवरलैप टाइप टर्न आउट कहीं पे है मेरा तो वहाँ पे उसका जो है चौवन मीटर तक का हम आ, हम उसका स्पेन हम रख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, with cross type equipment with actual crossing of OHE at facing turn out the anchor span should be restricted to. बोल रहा है कहीं पे क्रॉस टाइप का मेरा आ, निकला हुआ है वायर, तो उसका जो है फेसिंग साइड, OHE का फेसिंग साइड जहाँ पे रहता है उस स्पेन जो है उस स्पेन को हम चौवन मीटर तक का हम रखेंगे, उससे कम का हम नहीं रखेंगे। अगला है learning leaning of mast should be attended if leaning at top exceeding. देखिए यहाँ लिखा है पंद्रह सेंटीमीटर, यानी कि कोई कोई मास्ट जो है कोई कारण से झुक जाता है तो वहाँ पे लीनिंग मेरा पंद्रह सेंटीमीटर से ज़्यादा का हम लोग नहीं रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरा, the distance between male and female contact of isolator in open position. तो बोल रहा आइसोलेटर में जो है ओपन पोजीशन में मेल और फीमेल जो है कॉन्टैक्ट जो है उसका जो है क्लियरेंस कितना होना चाहिए, तो मैक्सिमम मेरा जो है पाँच सौ एम एम या फिर उसको पचास सेंटीमीटर बोल सकते। तो इसमें देखिए पचास के पहले प्लस या माइनस लिखा हुआ, तो इसका मिनिमम जो होता है वह थर्टी एट सेंटीमीटर होता है और मैक्सिमम फिफ्टी सेंटीमीटर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरा मिनिमम वर्किंग क्लियरेंस।
नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरा मिनिमम वर्किंग क्लियरेंस। तो वर्किंग क्लियरेंस मेरा जो है दो मीटर होना चाहिए, उससे कम नहीं होना चाहिए, क्योंकि चार्ज लाइन उसके अंडर जो है इंड्यूज आने की संभावना रहता है। तो कोई भी हम वर्क करेंगे चार्ज लाइन के बगल में तो दो मीटर से कम नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन मेरा है the axial distance between catenary and contact wire at the location of section insulator should not be less than साढ़े चार सौ एम एम। यानी कि बोल रहा है कि कैटनरी और कॉन्टैक्ट वायर का जो एक्सियल डिस्टेंस यानी कि इनकम्ब्रेंस, तो वहाँ पे साढ़े चार सौ एम एम से कम हम नहीं रखेंगे, नहीं तो आ, मेरा क्लियरेंस जो है सेक्शन इंसुलेटर का वह सही नहीं होगा और वह ठीक बेटर नहीं होता है, क्योंकि जितना हम ज़्यादा रखेंगे उतना मेरा वर्किंग क्लियरेंस जो होता है, यदि हम ब्लॉक लेते हैं तो ब्लॉक में मेरा इंड्यूज आने की संभावना कम होता है। तो इसीलिए हम उस कैटनरी और कॉन्टैक्ट का एक्सियल डिस्टेंस जो है वह साढ़े चार सौ एम एम से कम हम नहीं रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है the section insulator is to be located beyond the point where the centre distance between the two adjacent equal to be more than 1.6 mm। बोला सेक्शन इंसुलेटर जहाँ पे रहेगा वहाँ से लेकर उसके सेंटर से लेकर बगल वाला जो ट्रैक है उस वहाँ का कॉन्टैक्ट वायर का क्लियरेंस जो है वो one point sixty sixty five metre होना चाहिए, मेन लाइन का वायर से लेकर सेक्शन इंसुलेटर तक का। तो दोस्तों मैंने आप लोग को Ohe parameter के बारे में बताया। Thank you.